अलो गई सोबत आप सभी का हमारे भीके स्पेसल इंटूब चनल पर और आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊँगा T800 Ultra Smart Watch को आप अपने Mobile Phone से कैसे Connect कर सकते हूँ मैं आज की इस वीडियो पर आपको बताने वाला हूँ तो आज की इस वीडियो को आप आते तक बोच करेगा अगर आपकी चनल में पहली बारे मुझे चनल को सब्सक्राइब करके पहले की नवा देना तो चल्ड़ो आज की इस वीडियो पर शुरू करते हूँ कि इट हंडेड अल्ट्रा स्मार्ट वर्च को कैसे कनेक्ट करना मैं आपको बता देता हूँ देख सकते हूँ इस तरह कि आपको इदर पर देखने के लिए मिल जाती है बहुत चाहिए मैंने 500 रुपीज में पर्चेस की है आपको इसको कैसे कनेक्ट करना मैं आपको बताता हूँ तो आपको सबसे पहले किया करना आपको अपने मोबाल फोन में एक एपलिकेसन डाउलूड करना होगा तो आपको अपने मोबाल फोन में एक एपलिकेसन डाउलूड करना आपको पिले स्टोर को उपन करना पिले शार्च वाले वार में जाना हो तक पर उप conferma जाने के बाद आपको अधर पर सर्च करना फट प्रो एंड जैसे आप समने को इंटर्फिस्ट वोगर तो आपको इदर पर एक option देखने के लिए मिलेगा set वाला तो आपको set वाले option में किलिक करना है जैसे कि मैं आपको बताता हूँ तो आपको इदर पर एक option देखने के लिए मिलेगा set वाला तो आपको set वाले option में किलिक करना है जैसा आप set वाले option में click कर दोगे आपके सामने कुछ इस तरह एक interface वगरा आ जाएगा अब आपको अपने mobile phone का Bluetooth को own कर लेना अगर बंद है तो आपको अपने mobile phone का Bluetooth को own कर लेना है और उसके बाद इदर पर एक option आएगा device वाला तो आपको device वाले option में click कर देना है जैसा आप device वाले option में click कर दोगे तो आपके सामने इस तरह एक interface वगरा आ जाएगा इदर पर आपके सामने एक loadings वगरा होने लगी और आपकी smartwatch इदर पर connect होने लगी जैसा कि आप देख सकते हो तो अगर आप अपनी smartwatch को first time connect करते हो तो आपको दर पर model number देखने के लिए मिलेगा तो आपको अपनी smartwatch की model number पर click करना है आपकी smartwatch connect हो जाएगी आप देख सकते हो हमारी smartwatch connect हो जुकी है जैसे कि हम find वाले option में click करेगे तो हमाई smartwatch find होने लगी लगी तो अगर आपकी smartwatch कहीं पर घुम जाती रखा जाती तो आप इस तरह से find कर सकते हो यह सबसे अच्छा feature से आप अपनी smartwatch को दूड सकते हो अब बात करेगे आपको किस तरह से अपनी smartwatch में photo वगरा लगाना features के बारे मैं आपको बता देता हूँ आप इस तरह से connect कर लोगे तो आपको इदर पर कुछ features वगरा देखने के लिए मिल जाते हैं तो इदर पर मैं आपको features के बारे में बताता हूँ तो जैसा कि guys आप इदर पर देखोगे आपको इदर पर एक message वालो option देखने के लिए मिलेगा इदर पर SMS को on कर दोगे जैसे Instagram WhatsApp के message को on कर दोगे तो आपके WhatsApp पर जो भी message है रहा वो आपके smart watch में देखने के लिए मिलेगा तो आप इदर से on कर सकते हो notification को और डूसरा features आपको dial settings वाले एक option देखने के लिए मिलेगा डाल settings में आपको एक option देखने के लिए मिल जाता है जैसा कि आप देखोगे इदर सब थीम बगरा चैन्ज कर सकते हो एंड आप अपनी फोटो भी लगा सकते हो तो फोटो कैसे लगाना आपको सबसे लास्ट में आना है इदर पर एक custom dial का option मिलेगा आपको किलिक करना है किसी होटी में अपनीी फोटो को दिख nickel कर देना है जैसे आपनी फोटो को स्लिक्ट कर लेते है जैसे की मैं अपनी फोटो को स्लेक्ट कर लूंगा इदर पर उसके बद कुछ तरह की इंटरफीश है premièreрафीस आपको इंस्टोल वाले ऑप सन में किली कर देना है ज पर आप देखोगे इदर पर आपको गोईट बाले option में किलिक करना अब आपकी smart गोच में देख सकते हूं इस तरह एक interface वगर आपको देखनी किली मिल जाएगा आपके smart गोच में और इदर पर आपकी जो फोटो है वो इंस्टॉल होने लगती है आपकी smart गोच में तो हम थोड़ा सा बेट कर लेते हैं जैसा कि आप देख सकते हो तरपर पर हम थोड़ा सा बेट करेंगे और हमारी smart गोच में फोटो कुछ इस तरह सब अपनी smart गोच में फोटो लगा सकते हो अगर आपके वीडियो पसंद आई त थैंक्स सुर्बो चिंग बाइ बाइ